Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS। हम करने जा रहे हैं मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे general studies paper one Indian history section से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइस आज के क्वेश्चन में हम ये देखने वाले हैं कि Gandhian phase में किस तरीके की हमें National Movement बढ़ती हुई देखने को मिली, किस किस तरीके के हमें काम देखने को मिले। अगर हम हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मॉडर्न हिस्ट्री में Gandhian phase एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फेज़ है। हम जानते हैं ये इंडियन National Movement का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फेज़ है, तो इसको प्रॉपर तरीके से पढ़ना और इसके लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो अगर हमारे पास रेडी होंगे तो that would be great for our exam. तो इसीलिए गाइस आपको आज बहुत ही बेहतरीन पॉइंट्स मिलने वाले हैं Gandhian phase से रिलेटेड। आप इन पॉइंट्स को अपने पास नोट करके ज़रूर रखिएगा, it will definitely help you a lot in the near future. So session को शुरू करने से पहले गाइस जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा। उस लिंक के थ्रू आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको हमारी सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आप लोगों के लिए अपलोड कर दी जाती है हमारे Telegram चैनल पे ही फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे कि Current Affairs की PDFs हैं या फिर ये जो हम मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करते हैं इसकी PDFs हैं। और उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जो वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनका भी डायरेक्ट लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और गाइस अगर आप अपने एग्ज़ाम्स की सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं कहूँगी कि आपको Current Affairs के लिए तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपना टाइम, मनी, एफर्ट्स कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। All you need to do is आपको सिर्फ क्या करना है, Jha Sir Academy पे आप लोगों के लिए रेगुलर बेसिस पे Current Affairs की वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं। आपको सिर्फ कंसिस्टेंटली उनको फॉलो करना है, that is more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का आपके एग्जाम में कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। और गाइज हमारा जीएस का भी प्री प्लस मेंस बैच रन कर रहा है, आप इस बैच को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए, बहुत अच्छा बैच है। इस बैच में आपको GS 1 2 3 4 की बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं इस बैच में, और अगर आप बैच के डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे और झा सर के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता गाइज, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो ज़रूर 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 ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को। और हमारा मेंस का भी answer writing बैच रन कर रहा है गाइस, आप इस बैच को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए, बहुत ही बेहतरीन बैच है। इस बैच में आपको 500 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हैं, वो आपकी आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं, मिस्टेक्स बताते हैं और इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। और उसी के साथ साथ आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है with proper explanation. So guys, अगर आप सीरियसली Civil Services examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइज़, अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, many voices had strengthened and enriched the national movement during the Gandhian phase, elaborate. गांधीवादी चरण के दौरान कई आवाज़ों ने राष्ट्रीय आंदोलन को मजबूत और समृद्ध किया था, विस्तार से कहना। सो ये question guys GS one Indian history section से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने 2019 में पूछा था। तो जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं गाइस, तो इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि अगर हम Gandhian phase की तरफ देखें कि गांधीवाद, गांधीवादी चरण जो था, Gandhian phase था, जहाँ पे गांधी जी ने अपनी, अ, अपना काम किया था, वो आगे आए थे कहाँ पे, कि उन्होंने किस तरीके से गांधी जी ने ना, इन, जो इंडियन National Movement थी हमें देखने को मिली, उसको किस तरीके से एनरिच किया, ठीक है, उसको किस तरीके से समृद्ध बनाया, हमें वो बताना है कि किस तरीके से इंडियन National Movement हमें देखने को मिला था। हमें पता है गांधी जी ने क्या किया था, गांधी जी ने मासेस को यूनाइट किया था बिल्कुल लोवेस्ट लेवल तक। ऑब्वियसली इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी हमारी सेटअप हुई थी, उन्होंने वो अवेयरनेस दी थी लोगों को कि हाँ आप अंडर कंट्रोल हैं, आपका एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है, लेकिन उनको एकजुट करना और उनको खड़ा करना, उनके लिए उनको प्रेरित करना कि हमें लड़ना है, हमें स्वतंत्रता के लिए लड़ना है, वो गांधी जी ने किया था। तो किस तरीके से उन्होंने लोगों की वॉइस, जो लोगों की आवाज़ थी उसको मजबूत बनाया, उनको उठाने में मदद किया, तो उस चीज़ के बारे में हमें इस क्वेश्चन में मेंशन करना है, ठीक है। So let's start with our answer now. Gandhian phase in Indian freedom struggle is undoubtedly remarkable because of the perspective Gandhiji provided to the masses and the way he guided the freedom fighters with the means of truth and non-violence. अगर हम बात करें कि, अ, सबसे ज़्यादा अगर हम ग-, गांधी जी की आइडियोलॉजी की बात करें कि किस आइडियोलॉजी पे उन्होंने काम करना शुरू किया था, क्या वो लोगों को ब-, अ, समझाते थे, क्या वो लोगों को बोलते थे, क्या था कि एक तो सच्चाई रखो हर चीज़ में, आप सच्चाई के साथ जीतोगे, अ, अगर आपको जीतना है, आपको स्वतंत्रता लेनी है तो आप सच्चे रहो, आप सच्चाई के साथ हमेशा खड़े रहो, आप ट्रुथ, ठीक है। और दूसरी चीज़ नॉन वायलेंस कि हमें लड़ना है, यस हमें फ़ाइट करनी है, हमें अपनी इंडिपेंडेंस के लिए, अपने राइट्स के लिए लड़ना पड़ेगा ब्रिटिशर से, लेकिन हमें अहिंसा का पाथ चूज़ करके, अहिंसा के मार्ग पे चल के ही हमें उसको करना है। हमें वॉयलेंट नहीं होना है, हमें खून खराबा मारपीट हमें नहीं करनी, हमें बिल्कुल शांतिपूर्वक तरीके से ये काम करना है। तो गांधी जी ने इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत कहें रिमार्केबल है, हम सभी जानते हैं। उन्होंने क्योंकि लोगों को एक दिशा दिखाई, उनको यूनाइट किया, उनको एक दिशा दिखाई, एक पर्सपेक्टिव दिया, उनको बताया कि उनको किस तरीके से आगे बढ़ना है, कैसे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको दिशा निर्देश दिए कि किस तरीके से उनको आगे बढ़ना है और किस रास्ते पे चलना है, किस पथ पे उनको चलना है, सच्चाई के पे और अहिंसा के मार्ग पे उनको चल के काम करना है। But there were numerous other simultaneous factors which further strengthened Gandhi's efforts and contributed to the nationalist movement. लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो जिनकी वजह से मतलब जिन्होंने गांधी जी के जो एफर्ट्स थे उनको और ज़्यादा मजबूत किया और वही जो एफर्ट्स थे उन्होंने नेशनलिस्ट मूवमेंट में कंट्रीब्यूट किया, अपना एक अच्छा योगदान दिया। तो अब हम देखेंगे कि किस तरीके से Gandhian phase में या गांधी जी ने क्या ऐसे एफर्ट्स किए, क्या क्या ऐसे हमें काम देखने को मिले जिससे कि जो National Movement है वो और ज़्यादा समृद्ध हुआ, एनरिच हुआ और वॉइसेस स्ट्रॉन्ग हुई, लोगों की आवाज़ उठी। पहला है खिलाफत मूवमेंट जो हमें 1919 से 1922 में देखने को मिला था। It was launched by the Indian Muslims to pressurise the British government to preserve the authority of Ottoman Sultan as Caliph, Caliph of Islam. Gandhiji and Congress leaders viewed it as an opportunity for cementing Hindu-Muslim unity and bringing the Muslims in the national movement, although this event is said to have brought the issue of religion in the freedom struggle. हमें खिलाफत मूवमेंट देखने को मिली, ठीक है। खिलाफत मूवमेंट शुरू हुई थी तो वो उस टाइम पे किन ग्राउंड्स पे शुरू हुई थी कि जो मुस्लिम्स थे, अब ये चीज़ हम जानते हैं कि जब रिवॉल्ट ऑफ 1857 हुआ था उसमें हिंदू मुस्लिम सबने मिलके ही लड़ाई की थी, सबने मिलके विद्रोह किया था। उसके बाद ब्रिटिशर्स ने क्या करना शुरू कर दिया कर दिया था, ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल का खेल खेलना शुरू कर दिया, उन्होंने मुस्लिम्स को आइसोलेट करना शुरू कर दिया, हर चीज़ में उनके ऊपर ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन वो करते थे। तो अब इस टाइम पे जब खिलाफत मूवमेंट जो हमें देखने को मिला 1919 में हुआ क्या था कि वर्ल्ड वॉर के बाद जो हमें ऑटोमन एम्पायर देखने को मिलता है, ठीक है, ऑटोमन एम्पायर पे ब्रिटिशर्स ने अपनी सुप्रीमेसी कर दी थी। वहाँ पे उनका जो मुस्लिम्स का जो कैलिफ हम बोलते कैलिफ थे, जो इस्लाम के जो कैलिफ थे उनके वहाँ पे सुल्तान थे, ठीक है, उनको वहाँ से गद्दी पे से हटा दिया था। उसके जो इंडिया में मुसलमान रह रहे थे, मुस्लिम्स रह रहे थे, वो इससे बहुत ज़्यादा निराश हो गए थे और उनको चाहिए था कि उन्हीं के सुल्तान को वापस से गद्दी पे बिठाया जाए, उनको रिस्पेक्टफुली वापस उनकी पोजीशन दे दी जाए। तो इसके लिए क्या थे, मुस्लिम मुस्लिम्स जो थे वो भड़के हुए थे, वो इस चीज़ से निराश थे। तो उस टाइम पे गांधी जी ने और कांग्रेस लीडर्स ने इसको एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखा और उन्होंने क्या किया कि हमें यहाँ पे वही हिंदू मुस्लिम यूनिटी के साथ हमें यहाँ पे लड़ना है, क्योंकि हम जब एकजुट होके लड़ेंगे तभी हम ब्रिटिशर्स को हरा सकते हैं, हम अपनी स्वतंत्रता लेके आ सकते हैं। तो उस टाइम पे, और हम जानते हैं क्या हुआ था, जलियांवाला बाग मसेकर भी हमें देखने को मिला था, ठीक है। तो उस उसके लिए भी क्या थे, हिंदू भी भड़के हुए थे, तो उन्होंने इकट्ठे होके कि हम यूनाइट होके लड़ेंगे तो हम जीत जाएंगे, उसके लिए उन्होंने खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया। बट हम जानते हैं कि जैसे गांधी जी की पॉलिसी क्या थी, आइडियोलॉजी, हमें नॉन वायलेंस पे करना है, लेकिन नाइनटीन उन्नीस सौ बाईस में हुआ क्या था, चौरी चौरा की जो घटना हुई थी उसमें पुलिस स्टेशन पे फायरिंग कर दी थी, आग लगा दी थी सॉरी, तो उसकी वजह से वो वायलेंट हो गए थे, तो इस मूवमेंट को वहीं पे गांधी जी ने रोक दिया। लेकिन इस मूवमेंट का ये भी कहा जाता है कि यही मूवमेंट जो था इसके बाद भी कुछ ग्राउंड्स ऐसे बन गए, इशू बन गया फ्रीडम स्ट्रगल के लिए रिलीजन का, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम बात करें the ideological differences between the Swarajist and the no changers within the Congress led to serious changes and contributions. No changers con- uh, continued their constructive program of spinning, temperance, Hindu-Muslim unity, removal of untouchability, etc. Whereas Swarajists won the election of Central Legislative Assembly in November 1923, filling the political void while the national movement was re- regaining its strength. तो अभी जो हमने खिलाफत मूवमेंट देखा, हमने क्या देखा कि चौरी चौरा जो एक हत्याकांड हुआ था, चौरी चौरा में क्या हुआ था, पुलिस स्टेशन पे आग लगा दी थी। तो महात्मा गांधी जी ने वहाँ पे देखा कि भाई ये तो भटक गए हैं, नॉन वायलेंट नहीं है, ये तो वायलेंट हो गए हैं, हिंसा हमें देखने को मिल रही है अब। तो उस टाइम पे महात्मा गांधी जी ने इस चीज़ को देख के खिलाफत मूवमेंट पे रोक लगा दी, उस मूवमेंट को ख़त्म कर दिया वहीं पे। तो वहाँ से किनका जन्म हुआ उसके बाद, प्रो चेंजर्स और नो चेंजर्स। प्रो चेंजर्स मतलब कि जो चेंज चाहते थे, और नो चेंजर्स जो कि उसमें कोई भी चेंज नहीं चाहते थे। नो चेंजर्स कौन से थे, जिनको जो महात्मा गांधी जी की स्टैंड को पसंद नहीं किया, उन, उनको लग रहा था कि हमें ये मूवमेंट कैरी फॉरवर्ड करना है, हमें लड़ना ही है। तो उन्होंने क्या किया कि हम कोई चेंज नहीं लेके आएंगे, ठीक है, जो स्पिनिंग का प्रोग्राम है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी है, हमें अनटचेबिलिटी को हटाना है, जो छुआछात है उसको हटाना है हमें, इन सब चीज़ों पे हम ऐसे ही काम करते रहेंगे जैसे कि अभी हम कर रहे हैं, हम चेंज नहीं करेंगे अपने आइडिया को। लेकिन कुछ प्रो चेंजर्स थे या हम कहें स्वराजिस्ट थे, उन्होंने क्या किया कि जो पॉलिटिकल वॉइड हमें देखने को मिल रहा है, वैक्यूम देखने को मिल रहा है हमें राजनीति में, हमें उसको भरना है। तो हम क्या करेंगे, हम इलेक्शंस लड़ेंगे, हम सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस लड़ेंगे और फिर हम वहाँ पे उसमें जाके पॉलिटिक्स में जाके पॉलिटिकल वॉइड को भर के हम वहाँ पे लड़ेंगे और ब्रिटिशर्स को वहाँ पे तोड़ेंगे, उनको उस उधर जाके हम लड़ाई शुरू करेंगे, हम अपनी स्वतंत्रता का शुरू करेंगे। National Movement को इस चीज़ से बढ़ावा भी मिला और ज़्यादा स्ट्रेंथ स्ट्रेंथन हुई National Movement, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने जाके अपने तरीके से लोगों को अपने फेवर में किया और अपने तरीके से उन्होंने ब्रिटिशर से लड़ाई करनी शुरू की। मतलब कि उनसे इस चीज़ पे बातचीत शुरू हुई कि भाई कैसे तरीके से स्वतंत्रता ली जानी चाहिए। तो उन्होंने वहाँ पे अपनी बेसिकली अपनी रिप्रेजेंटेशन बनाने की कोशिश की। Next, Marxism and other socialist ideas spread rapidly in 1927 under Jawaharlal Nehru and Subhash Chandra Bose leadership. The left wing did not confine its concern to freedom struggle only, but raised the question of internal class oppression by the capitalists and landlords. It strengthened the voices of the marginalized and poor of the country and connected them to the movements. अब हमें मार्क्सिस, मार्क्सिज्म देखने को मिल रहा है, मतलब जो कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी थी, क्या थी, वो सोशलिज्म लेके आना चाहते थे, वो कैपिटलिस्ट के खिलाफ थे, कैपिटलिज्म के, ठीक है, कि वो क्या कहते थे कि जो कैपिटलिस्ट या कैपिटलिज्म है वो एक्सप्लॉइट करता है, जो मध्यम वर्ग है या जो पुअर क्लास है, वर्कर्स है, वो उनको एक्सप्लॉइट करता है बेसिकली। तो वहाँ पे अब ये जो आइडियोलॉजी है ये जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जी की लीडरशिप के अंडर ये भी, ये इंडिया में आई, रैपिडली ये फैलने लगी। 1927 में इंडिया में भी आई। तो वहाँ पे उन्होंने क्या कंसर्न्स रेज किए जो लेफ्ट विंग थी कि फ्रीडम स्ट्रगल तो है ही कि हमें स्वतंत्रता के लिए तो लड़ाई करनी ही है, लेकिन जो ये ऑपरेशन, ऑपरेशन किया जा रहा है, क्लास का ऑपरेशन जो कैपिटलिस्ट कर रहे हैं, लैंडलॉर्ड्स कर रहे हैं, क्योंकि आइडियोलॉजी आई थी तो उन्होंने इस चीज़ को समझा कि जो बड़े-बड़े ज़मींदार हैं या जो कैपिटलिस्ट हैं वो भी हमें जो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं उस पर भी उनका वहाँ पे इशू एक कंसर्न आया। और वहाँ पे क्या हुआ फिर, ये कंसर्न आने के बाद जब अपनी आवाज़ें उठाई गई तो जो मार्जिनलाइज सेक्शंस है और जो गरीब हैं वो भी निकल के बाहर आए, उन्होंने अभी अपनी आवाज़ उठानी शुरू की और वो भी मूवमेंट में कनेक्टेड हो गए। तो इंडियन National Movement जो थी वो और भी ज़्यादा स्ट्रेंथन हो गई। ठीक है। Next, revolutionaries like R P Bismil, C S Azad, Chandrashekhar Azad and Bhagat Singh among, among others took the responsibilities of informing people about a necessary revolution to uproot British Empire. The terrorist movement in Bengal led by Surya Sen is notable because of the role of revolu-, uh, revolutionary women who participated.
अब कुछ रेवोल्यूशनरीज थे, मतलब जो क्रांतिकारी थे, जो कि बदलाव लेके आना चाहते थे, ठीक है। तो ये जो क्रांतिकारी थे, इन्होंने क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, उन्होंने क्या जिम्मेदारी की ली कि हमें लोगों को बताना है, उनको इन्फॉर्म करना है कि एक क्रांति की ज़रूरत है, एक रेवोल्यूशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि ये जो ब्रिटिश एम्पायर है इसको हम उखाड़ फेंक पाएँ अपनी कंट्री से, अपनी ज़मीन से, अपनी मिट्टी से हम इस ब्रिटिश एम्पायर को उखाड़ के फेंक पाएँ, ठीक है। और बंगाल में भी जो सूर्य सेन ने एक टेररिस्ट मूवमेंट, आतंकवादी जो आंदोलन चलाया था, वो भी बहुत एक अच्छा बेनिफिशियल और नोटेबल साबित हुआ, क्योंकि इससे जो रेवोल्यूशनरी वुमेन है उनका रोल आया कि उन्होंने पार्टिसिपेट किया, तो वुमेन का रोल वहाँ पे बढ़ गया, वुमेन ने भी वहाँ पे उस मूवमेंट में पार्टिसिपेट ज़्यादा करना शुरू कर दिया। Next, students in peasant parties got involved and propagated Marxist and communist ideas while remaining an integral part of the social movement, sorry, national movement and the Congress. In 1928, Bardoli Satyagraha occurred under the leadership, leadership of Sardar Vallabhbhai Patel, bringing forward farmers' concerns. अब यहाँ पे जो अभी हमने देखा कि मार्क्सिज्म आया, सोशलिस्ट, सोशलिज्म आइडियाज़ और भी आए, ठीक है, तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलने लग गए। तो उस टाइम पे जो स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं और जो पीजेंट हैं, जो हमें किसान देखने को मिलते हैं, वो भी इस चीज़ में आए और उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी अपने आइडियाज़ दिए और अपनी आवाज़ उठाई इसके अगेंस्ट कि हाँ जो कैपिटलिज्म है या लैंडलॉर्ड्स हैं वो गलत हैं और वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, वो लोग एक्सप्लॉइट करते हैं। तो उन्होंने भी कम्युनिज्म और सोशलिज्म के फेवर में वो लोग आए और उन्होंने वो क्या बने, National Movement का एक इंटीग्रल पार्ट बने, कांग्रेस का पार्ट बने वो, ठीक है। और 1928 में हमें बारदोली सत्याग्रह देखने को मिला था, वो किसकी लीडरशिप के अंडर हुआ था? सरदार वल्लभ भाई पटेल की लीडरशिप के अंडर। और वो किस लिए था बारदोली सत्याग्रह, बेसिकली किसके लिए था कि जो किसान हैं, किसानों का के क्या क्या इश्यूज़ हैं, क्या कंसर्न्स हैं, क्या उनकी दिक्कतें हैं, उसको आगे रखा गया, उनके रिगार्डिंग बारदोली सत्याग्रह हमें देखने को मिला था। तो क्या हुआ था कि जो बच्चे हैं और जो पीजेंट्स हैं, किसान हैं, किसान वर्ग है, वो भी आगे आए, उन्होंने भी ज्वाइन किया, National Movement को और ज़्यादा मजबूत बनाया। There was rapid growth of trade unionism under the leadership of All India Trade Union Congress and many strikes took place during 1928, like Kharagpur, Jamshedpur and Bombay Textile Mill strike is the most important.
The traders and workers contributed to the struggle for independence. अब हमें क्या देखने को मिला कि जो व्यापारी हैं और जो मजदूर वर्ग है वो भी यहाँ पे आ गया, उनका भी हमें इन्वॉल्वमेंट देखने को मिला, उन्होंने भी फ्रीडम स्ट्रगल को ज्वाइन किया, वो भी आगे आए और उन्होंने भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया। कैसे कि जो ट्रेड यूनियन है, किसकी लीडरशिप में, All India Trade Union Congress की लीडरशिप में ट्रेड यूनियनिज्म की शुरुआत हुई और वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा, उसका विकास हुआ बहुत ज़्यादा तेज़ी से, उसकी वृद्धि हमें देखने को मिली। और 1928 से हमने देखा कि बहुत सारी जगहों पे स्ट्राइक्स होने लग गई। अब स्ट्राइक्स होने लग गई, क्यों हुई? क्योंकि जो व्यापारी हैं, ट्रेडर्स हैं और जो वर्कर्स हैं, मजदूर वर्ग हैं, उनको अपने अधिकारों का पता चला, उनको इस चीज़ का पता चला, तो उन्होंने भी फ्रीडम स्ट्रगल में अपना इन्वॉल्वमेंट दिया, अपना कंट्रीब्यूशन दिया, उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई कि नहीं, हम एक्सप्लॉइट नहीं होंगे अब और ज़्यादा, ठीक है, अब हमें स्वतंत्रता चाहिए, हमें अपने अधिकार चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से वो उन वो भी हमें वहाँ पे देखने को मिले। Next, women from all over India were not left alone. They came forward and equally contributed to the national movement. Kasturba Gandhi, Vijay Lakshmi Pandit, Aruna Asaf Ali, Bhikaji Cama are some of the most prominent who assumed leadership at different fronts. कि महिलाएँ भी ऐसा नहीं है कि उनको अकेला छोड़ दिया गया था, वो भी आगे आई National Movement में। जैसे हमें कुछ प्रोमिनेंट देखने को मिलती हैं जिन्होंने लीडरशिप ली, उन्होंने वो अपने आप को उन्होंने अपनी लीडरशिप क्वालिटीज़ दिखाई और वो आगे आई, फ्रंट पे आई, आगे आके उन्होंने काम किया, वो लड़ी हैं, उन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है और सबको मोटिवेट भी किया है आगे आने के लिए। तो क्या हुआ, हर चीज़ पे हमें हर एक पर्सन देखने को मिला, विमेन हैं, ट्रेडर्स हैं, वर्कर्स हैं, या जो पीजेंट्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, हर कोई हमें देखने को मिला। सबने National Movement को ज्वाइन किया और उसको स्ट्रेंथन किया, अपनी आवाज़ें उठाई ब्रिटिश सरकार की के अगेंस्ट, ठीक है। So on the concluding note, even the business class participated by giving financial assistance and rejecting imported goods. Every class, section, age group, political ideology emerged, came forward and contributed to the national movement. कि जो ब्रिटिश क्लास, सॉरी, जो बिजनेस क्लास है वो भी हमें देखने को मिली कि वो भी आगे आई, क्योंकि उन्होंने क्या क्या फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया अपना जहाँ पे भी ज़रूरत थी। उन्होंने जो गुड्स इंपोर्ट किए जाते थे, मतलब ब्रिटेन से जो गुड्स इंपोर्ट हो रहे थे इंडिया में, उन्होंने उनको रिजेक्ट कर दिया कि नहीं, हम इनका इस्तेमाल ही नहीं करेंगे, हम लेंगे ही नहीं। तो इस तरीके से हर एक क्लास, हर एक सेक्शन, हर एक एज ग्रुप में या हर एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के साथ हर किसी ने वहाँ पे खड़े हुए अपनी आवाज़ उठाई और National Movement में अपना कंट्रीब्यूशन दिया। Even though it weakened the movement to some extent by the fragmentation and the internal ideological differences, it mainly made the movement strong by diversifying it and adding alternative perspectives to it.
कि बेशक से ये जो इतनी ज़्यादा डाइवर्सिफाइंग हमें डाइवर्सिटी देखने को मिली है, इतना जो ज़्यादा जो फ्रैगमेंटेशन था कि अलग अलग क्लासेस थी या अलग अलग एज के लोग थे, अलग अलग उनकी आइडियोलॉजी थी, अलग अलग सेक्शंस थे, बेशक से सॉरी बेशक से फ्रैगमेंटेशन बहुत ज़्यादा थी तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं शायद थोड़ी सी वो कमज़ोर भी पड़ी, लेकिन फिर भी ये जो डाइवर्सिफाई है और ये जो अलग अलग पर्सपेक्टिव्स इस पर ऐड ऑन होते गए, उससे National Movement और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी हुई है काफ़ी ज़्यादा, जिसका फ़ायदा हमें देखने को भी मिला है। This multidimensional nature of the movement is one of the reasons for its success in 1947, when fi- finally all the unheard voices till then were heard. कि जो मल्टी डायमेंशनल के अलग अलग डायमेंशंस, अलग अलग पर्सपेक्टिव्स निकल के आए मूवमेंट में, तो ये ये एक रीज़न है जिसकी वजह से हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें सक्सेस मिली, हमें स्वतंत्रता मिली और फाइनली जो वॉइसेस, जो आवाज़ें एक टाइम पे हमें लगता था कि हमें सुनने को ही नहीं मिलती हैं, बोली नहीं, उठती ही नहीं थी वो आवाज़ें, वो अब सुनने को मिलती हैं, वो अब आवाज़ें पूरी उठती हैं अपने अधिकार के लिए, अपनी स्वतंत्रता के लिए पूरी उठी हैं और उठती हैं, right. So this was all for this question guys. I hope you all have like this analysis. अपना फीडबैक गाइज हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much. Have a great day ahead. जय हिंद।